दोस्तों बीते कुछ हफ्तों से आप लोग लग लग विडियो में सुन रहे होंगे इस तरीके से भारत और अमरिका के बीच में तेजय समाक टू इयर क्रेप्टों के इंजिन को लेके जो बातचीच चल रहा था वो एक तरीके से मुश्किल में अटका हुआ है और अमरिका के सकता है तो ही पे अगर अमेरिका के साथ संपूर्ण टेक्नोलोजी ट्रांसफर को ले के बात्चित होता है तो उससे पहले अमेरिका को एक तरीके से प्रिशराइज भी रखना पड़ेगा और ये भी मैसूस करवाना पड़ेगा कि अगर अमेरिका टेक्नोलोजी नहीं देता ह क्योंकि रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि फाइटर जेट इंजिनों को लेके भारत अमरिका और ब्रिटेन के इलावा अब फ्रांस के साथ भी बातचित कर रहा है। पूर्ण ने टेकनोलिजी ट्रांसवर के तहथ बनाया जा सके और खाली टेकनोलिजी ट्रांसवर के साथ भारत में बनाना नहीं है बलकि इसके एक सप्लाई चेन को भारत में तयार करना है ताकि इंजिनों के रिप्लेस्मेंट या फिर कहा तो स्पेर पार्स के सप्लाई भी 414 इंजिनों को सिलेट किया था जो कि पहले काफी कम मातरा में खरिदा जाना था बोलके भारत के तरफ से केवल मातरी इसके वेट सेक्षन को ही भारत में टेक्नोलोजी ट्रांसफर के अंतरगत बनाने का बात कहा गया था जबकि बाकी सेक्षन सब भारत में एसेंबल होना था पर अब बताया जा रहा है कि बड़े मात्रा में इंजिनियों को खरिदना है और इसी कारण भारत के तरफ से डिल में बदलाव करने का बात रखा गया और वेड सेक्षन के साथ सल्सके ड्राई सेक्षन मतलब इसके कोर और ब्लेड सेक्षन का भी टेकनोलोजी ट्रांसफर के स अपने तेजर Smart 2 यार्क्याप्टो में ना करें ऐसे मैं दोस्तों अगर इन इंजिन्यों का टेक्नोलोजी भारत को नहीं मिलता है तो भारत को दो उनक्सान हो सकते है जिन अमेरिका को इससे फाइदा ये होगा कि बड़े मात्रा में इंजिनों को भारत में मिनुफैक्चर किया जा सकेगा और अमेरिका एक तरीके से जेट इंजिनों के सप्लाइचेन में जुड़के बिलियन डॉलर्स के डील को हासिल कर सकेगा तो वही पे 110 क्लोंटर थ्रेश्ट इंजिनों के भी डेफलोप्मेंट को लेके अमेरिका को एक बड़ा फाइदा होगा और भारत के साथ इस डिल को भी संपूर्ण करने में अमेरिका को मदद मिलेगा दोस्तों अमेरिका को भरम ये है कि अगर अमेरिका भारत को टेक्नोलोजी नहीं देता है तो कही से भी भा अगर भारत ब्रिटेन के साथ केवल मात्रा आगे बढ़ता है तो ब्रिटेन भारत को धोका नहीं देगा। अगर भारत को भारत को भरोसे में लेने का प्रयास किया जा रहा है और A414 इंजिनों को लेके बात्चित किया जा रहा है तो ही पर दूसरे दर्मियान AMC AIRCRAPTOW के इंजिनों को लेके फ्रांस के कंपणी सैफ्रान के तरफ से भारत के सामने एक बहुत बड़ा ओफर रख दिय अब दोस्तों ये जो इंजीनों के पोग्राम है ये भारत के भाविषे के लगवक्ट सभी याराप्तों के लिए महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि भारत बड़े मात्रा में याराप्तों को अपने बेडे में इंडेजिनियस तरीके से बना के शामिल करना चाहता है और भा एरफोर्स के बेड़े में शामिल करवाया जाएगा अब दोस्तों अमेरिका और फ्रांस का चर्चा इसलिए हो रहा है क्योंकि माना जा रहा है कि प्रधान मंत्री नरंद्रमोदी के इन दोनों देशों के दोरे के दर्मियान जेट इंजिन को लेके अवश्य चर्चा होगा औ पर उन्हें फ्रांस के जो नैशनल डे है उसके लिए चीप गेस्ट के रूप में बुलाया गया है अब दोस्तों इन दोनों यारक्रेफ्टों के इंजिन भारत के लिए अति आवश्य इसलिए है क्योंकि बड़े मात्रा में तेजस मार्क टू यारक्रेफ्टों को प्रोड भारत के पास अगर दो अलग अलग अप्शन रहा तो नेगोसियेशन को और आसान बनाया जा सकता है मतलब अगर भारत अमेरिका से A414 इंजिनों के टेक्नोलीजी को लेने में सफल होता है तो फ्रांस के साथ जो AMCA एरक्रेफ्टों के इंजिनों के टेक्नोलीजी हो रहा है उसे वी और मजबूत किया जा सकेगा और अगर दूसरे तरह फ्रांस के साथ भारत बात्चित में लिफ्ट होता है तो अमेरिका को भी दवाव में ला जा सकाया कि अगर अमेरिका A414 इंजिनों के टेक्नोलोजी नहीं देता है तो आप्शन के रूप में फ्रांस है हला कि यहाँ पर तीसरे ओप्शन रॉल्स रॉयस कंपनी है जो कि अल्रेडी भारत के सामने AMCA जैसे यारक्राप्टों के इंजिनों के डेवलपमेंट को लेके इंटलेक्चल प्रॉपर्टी राइट टेक्नोलोजी ट्रांसपर और एक्सपोर्ट फर्मिशन देने का भी बात कहा है और दोस्तो रॉल्स रॉयस की इजे 200 सीरिस के इंजिन को लेके तो एक समय तेजास यारक्राप्टों को बनाने का भी चर्चा था हाला कि साल 2008-10 के दर्मियान इन इंजिनों को भारत के तरफ से कुछ कारण के वज़ा से रिजट किया गया पर दोस्तो अभी भी खुला हुआ है मतलब अगर एक 414 इंजिनों के टेकनोडियों नहीं मिलता है तो शायद भारत रॉल्स रॉयस की इंजिन के तहट भी आगे बढ़ सकता है दोस्तो एक तरफ जहावे योरोफ के देश फ्रांस भारत को जेट इंजिनों के संकट से निकालने को लेके भारत के सामने ओफर रख रहा है तो उहीं पर दूसरा और एक योरोफ के देश से भारत को हाली में एक ऐसा हतियार मिला है जो इंडियन नेवी के जहाजों को और ताकतबर बना पाएगा रिपोर्ट के मुताविक इंडियन नेवी के जहाजों को जहाज़ वो फिलाल स्पेन शे लि से भी मजबूत कर सकेगा दोस्तों लिंसा एम एक ऐसे रैडर है जो कि हवा में उडने वाले ऑबजेक्ट से शुरू करके पानी के उपर तैरने वाले जहाजों को ट्रैक कर सकता है और दोस्तों इस तरीके के अन्य रैडरों के मुकाबले में इसके डिटेक्शन रेंज भी काफी अधिक है और ये रिलाइवल इन्फार्मेशन प्रोवाइड कर सकता है और दोस्तों इस ते इंडियन नेवी के जो जहाज है यो दूर से ही अपने थ्रेट को देख सकेगा या फिर कहा तो जिन जहाजों के पीछे इंडियन नेवी के जहाजों को अपना मिशन को वेसलों में भी करना चाहता है बेसिकल दोस्तों लगातार इंडियन नेवी को मॉडर्नाइस किया जा रहा है और इस मॉडर्नाइशन प्रोसस के अंतरगध जहाजों को भारत में बनाया जा रहा है तो उई पे कुछ गिने चुने parts ऐसा है जो भारत द्वारा अन्ने देशों से खुरदा जा रहा है और दोस्तों ऐसे पार्ट में सबसे बड़े parट है इस तरीके का radar हाला कि दोस्तों कई सारे अलेग अलेग type के radar भी भारत के द्वारा बनाया जा रहा है जो इंडेजिनियाज ऐसे जहाजों का पार्ट बन भी रहा है और बड़े मासरा में इस्तेमाल भी हो रहा है पर दोसो जिस तरीके से यूरोफ के देश अव लगातार भारत को अपने बहतरीन से बहतरीन हत्यारों का सप्लाई कर रहा है इससे एक बात तो साफ हो चुका है कि इन देशों को वी मैसूस हो गया कि भारत को अगर स्ट्रॉंग नहीं किया जाता है तो आने वाले समय में डेम को बचाना है तो भारत को मजबूत होना आवशक है और शायद इसी कारण अब सभी तरीके के डेमोकरिटिक कंट्रियों के द्वारा भारत का मदद किया जा रहा है